Guru Gobind Singh educational society technical campus engineering और मैनेजमेंट कॉलेज बोकारो में भुवनेश्वर उड़ीसा की company Twin Tech engineering and design technology limited द्वारा छात्रों को ऑटोकैड और पीएलसी की छह दिवसीय इन कैंपस ऑफलाइन ट्रेनिंग दी जा रही है। कॉलेज के निर्देशक डॉक्टर प्रियदर्शी जरुहार ने बताया है कि ये ट्रेनिंग सिविल, मैकेनिकल, इलेक्ट्रिकल और इलेक्ट्रॉनिक इंजीनियरिंग के छात्रों में इंजीनियरिंग कौशल का विकास करेगी और उनकी रोजगार परक क्षमता को बढ़ाएगी। ट्विन टेक इंजीनियरिंग एवं डिज़ाइन टेक्नोलॉजी के निदेशक निरंजन कुमार सिंह ने कहा है कि इस ट्रेनिंग को लेकर छात्रों में बहुत उत्साह है। छात्रों को श्री बलबीर लोहरा और सुश्री स्मिता मोहपात्रा ऑटोटेक और पीएलसी की ट्रेनिंग दे रही हैं। प्रोफेसर रोही प्रसाद और प्रोफेसर गौतम कुमार ट्रेनिंग के संयोजक हैं। आइए आपको एक एक कर सभी टेक्नोक्रेट से बात करवाते हैं और इस बीच संस्थान के अध्यक्ष श्री तरसेम सिंह और सचिव श्री सुरेंद्र पाल सिंह ने छात्रों को इस ट्रेनिंग का पूरा लाभ उठाने की सलाह देते हुए बधाई दी है।
Niranjan Kumar Singh Twintech engineering design technology Bhubaneswar के डायरेक्टर हूँ और मैं गुरु गोविंद सिंह जो कॉलेज है बोकारो में उसके छः दिन का एक वर्कशॉप करने जा रहे हैं, जो कि आज 25 तारीख से स्टार्ट हुआ है। और ये बेसिकली डिज़ाइनिंग सॉफ्टवेयर है और इलेक्ट्रिकल और मैकेनिकल के लिए अलग अलग सॉफ्टवेयर दोनों दे रहे हैं, जो कि पीएलसी एक है। पीएलसी बेसिकली प्रोग्रामिंग सॉफ्टवेयर होता है, जिसमें कि हम लोग अलग अलग तरह के प्रोग्रामिंग करते हैं, जो कि आज इलेक्ट्रॉनिक्स, कंप्यूटर साइंस और अलग अलग ब्रांच को ज़रूरत पड़ता है। और ये ऑटोकैड एक है, जो कि डिज़ाइनिंग सॉफ्टवेयर है। ये बेसिकली मैकेनिकल और सिविल वाले की ज़रूरत पड़ता है, जो बिल्डिंग ड्राइंग और मशीन ड्राइंग आज के समय में जो इंडस्ट्री का रिक्वायरमेंट है। और इस ट्रेनिंग को शुरू करने के लिए यहाँ पर बहुत अच्छा लगा कि यहाँ के बच्चे में काफ़ी एक्साइटमेंट है और ये आने वाले छः दिन में काफ़ी कुछ अपने आप को अपग्रेड करेंगे, जो कि आने वाले इंडस्ट्री जो इनको जो कंपनी प्लेसमेंट होगी, प्लेसमेंट में बेसिकली इसका सबसे ज़्यादा अहम रोल होगा। इस कोर्स को करने के बाद बच्चे में जो जॉब का जो अपॉर्चुनिटी होता है वो कम से कम हंड्रेड परसेंट वो इसका इंक्रीजमेंट होता है वो।
मैं Rohi Prasad, Guru Gobind Singh education society technical campus के मैकेनिकल डिपार्टमेंट के एचओडी पोस्ट पे कार्यरत हूँ। आज हमारे संस्थान में ऑटो कैड ट्रेनिंग के लिए उड़ीसा से Twintech engineering and design private limited के एक्सपर्ट आए हुए हैं। ये जो ट्रेनिंग है ये हमारे स्टूडेंट्स के लिए, खास करके मैकेनिकल डिपार्टमेंट के स्टूडेंट्स के लिए ऑटो कैड की काफ़ी महत्ता है, क्योंकि ऑटो कैड के, के जानकारी के द्वारा वो लोग काफ़ी तरीके से आजकल आजकल की जो टेक्नोलॉजी है उसके बारे में उनको पता चलता है और उनको डिज़ाइन कर डिज़ाइन फील्ड में उनको काफ़ी फ़ायदा होता है। ताकि जैसे आप ऐसा जैसा ज्ञात है कि मैकेनिकल डिपार्टमेंट नॉर्मली मशीन्स के साथ डील करता है, तो मशीन्स के डिज़ाइन के लिए, उसकी पढ़ाई के लिए ऑटो कैड की बहुत ज़्यादा महत्ता है। और मैं इस ट्रेनिंग के लिए कॉलेज प्रबंधन और ख़ास करके हमारे डायरेक्टर सर के डायरेक्टर सर का काफ़ी आभारी हूँ, क्योंकि उन्होंने कोविड के इस महामारी के दौरान जो स्टूडेंट कॉलेज नहीं आ पाए थे उन और एक अक्टूबर से कॉलेज खुलने के बाद सारे कोविड प्रोटोकॉल को निभाते हुए उन्होंने इस ट्रेनिंग के लिए काफ़ी मेहनत की और इसे एक, एक सच्चाई बनाया। और हमारे यहाँ ट्रेनिंग ट्वेंटी फिफ्थ अक्टूबर से तीस अक्टूबर तक चलेगी और मैं काफ़ी आशान्वित हूँ कि इससे स्टूडेंट्स काफ़ी लाभान्वित होंगे।
मैं Gautam Kumar, department of electronics and communication department head हूँ और आज हमारे संस्थान में पीएलसी ट्रेनिंग स्टार्ट हुआ है और इंडस्ट्रियल नीड को देखते हुए बच्चों को ये ट्रेनिंग दिया जा रहा है, क्योंकि जैसे कि सभी जानते हैं कि अभी ऑटोमेशन का ज़माना है और इस पीएलसी के थ्रू बच्चों को बताया जाएगा कि इंडस्ट्रीज़ में कैसे ऑटोमेशन के द्वारा सारा काम किया जाता है। और ये ट्रेनिंग आज से स्टार्ट हुआ है 25 अक्टूबर से और ये एक हफ्ते का ट्रेनिंग है। और इसमें जो हमारे एक्सपर्ट्स आए हैं फ्रॉम हैदराबाद, बहुत ही एक्सपर्ट है और जो बहुत अच्छे तरीके से ट्रेनिंग को प्रोवाइड करने वाले हैं। And for this I am thankful to our respected director sir कि इन्होंने इतना बढ़िया अरेंजमेंट किया।
मैं Uttam Kumar Das, HOD department of electrical department of electrical engineering. आज से हमारे कॉलेज में पीएलसी की ट्रेनिंग स्टार्ट हो गई है। पीएलसी मीन्स एक्चुअली होता क्या है कि प्रो, प्रोग्रामेबल लॉजिक कंट्रोल। इसमें एक्चुअली होता क्या है कि किस, किसी भी प्रो, प्रोग्राम के थ्रू हम लोग किसी प्लांट में जैसे काम हो रहा है तो उसमें हम लोग कंट्रोल कैसे कर सकते हैं। सपोज that मेरा सिंटर प्लांट में या तो ब्लास्ट फर्नेस में कन्वेयर चल रहा है, बेल्ट चल रहा है, कोई पाइप चल रहा है, तो उसको एक जगह से हम लोग दूसरे जगह हम लोग कैसे शिफ्ट कर सकते हैं। उसमें हम लोग घर बैठे बैठे या तो प्लांट में हम लोग कंप्यूटर के थ्रू उसको हम लोग कंट्रोल कर सकते हैं, ठीक है। और ये हमारे बच्चों के लिए बहुत ही ज़रूरी है क्योंकि आजकल ऑटोमेशन के क्षेत्र में, प्लांट में, इंडस्ट्री में ये बहुत ही ज़रूरी है।
Hello, I am self Doctor Rajendra Prasad Verma, HOD of Civil Engineering Department in GGSETC Bokaro. आज हमारे कॉलेज में ऑटो कैड ट्रेनिंग का स्टार्टिंग हुआ है। ऑटो कैड सिविल इंजीनियरिंग के लिए बहुत ही इम्पोर्टेंट है। ये एक सॉफ्ट स्किल है जो कि इसमें एक डिज़ाइन किया जाता है बिल्डिंग का टू डी और थ्री डी में, जिसका अभी मार्केट में बहुत ज़्यादा वैल्यूएबल है।
इसमें बच्चे काफ़ी उत्साहित हैं और ये ट्रेनिंग पूरे मन लगा के कर रहे हैं और बच्चे बहुत कुछ इसमें सीखेंगे। इस प्रोग्राम को ऑर्गेनाइज करने के लिए मैनेजमेंट और डायरेक्टर सर को बहुत बहुत धन्यवाद। आगे भी और प्रोग्राम ऑर्गेनाइज होते रहेंगे।
तो लगातार आप देख रहे हैं इस पूरे रिपोर्ट के अंदर जो टेक्नोक्रेट्स हैं, जो एक्सपर्ट्स हैं, वो बता रहे हैं आपको ऑटो कैड को लेकर के और पीएलसी के ऑफलाइन ट्रेनिंग को लेकर के। इसी मुद्दे पर और ज़्यादा बात करने के लिए हमारे साथ यहाँ पर गुरु गोविंद सिंह टेक्निकल कैंपस के डायरेक्टर डॉक्टर प्रियदर्शी जरुहार साहब मौजूद हैं। जरुहार साहब, स्वागत आपका। और छः दिवसीय पहली बार कोविड पीरियड के बाद ये एक ऑफलाइन ट्रेनिंग प्रोग्राम आपके कैंपस में चल रहा है, तो ज़रा एक बार ऑब्जेक्टिव ब्रीफ कर दीजिए, फिर मैं सप्लीमेंट्री ले रहा हूँ।
देखिए, तकनीकी शिक्षा का मुख्य उद्देश्य है कि जो भी तकनीकी समस्याएँ आती हैं उनका ऑप्टिमम हल करना, कम से कम खर्च में उसका आउटपुट ज़्यादा निकले। तो ये जो भी नए सॉफ्टवेयर आए हैं या ऑटोमेशन जो हो रहा है इंडस्ट्री में, उसको कैसे पेस में मिलाया जाए। जो इंजीनियरिंग के हमारे कोर्स होते हैं यूनिवर्सिटी के, ए आई सी टी के, उसमें काफ़ी कुछ इसको कवर किया जाता है, लेकिन कई ऐसी जो लेटेस्ट डेवलपमेंट है वो रह जाती है। उसमें फिर इन सब ट्रेनिंग प्रोग्राम के द्वारा, जैसे अभी हम ऑटो कैड करा रहे हैं ट्विन टेक लिमिटेड के साथ, जो कि ऑटोडेस्क के साथ एसोसिएटेड है, तो ऑटो कैड का और पीएलसी का, तो उन प्रोग्राम के तहत बच्चे इस सॉफ्टवेयर को सीखेंगे हमारे कंप्यूटर लैब्स में, और फिर वो उनको अपने जीवन में, भविष्य में तकनीकी काम में उसका प्रयोग करेंगे।
डॉक्टर साहब, एक और सवाल है, वो ये है कि इस तरह का जो जॉब ओरिएंटेड कोर्स है, सर्टिफिकेट कोर्स है और इस तरह के ऑफलाइन जो ट्रेनिंग प्रोग्राम्स है, आपको लगता है कि बच्चों को और ज़्यादा अपग्रेड करता है, बच्चों को और ज़्यादा स्किल्ड करता है, ये कारण है कि जो प्लेसमेंट के चांसेस हैं आपके कैंपस में उसका रेशियो बढ़ने जा रहा है अब?
निश्चित रूप से वो एक बीटेक इंजीनियर और दूसरे बीटेक इंजीनियर में इस चीज़ों का डिफरेंस आता है कि एक तो डिग्री हो गई जनरल जो कि यूनिवर्सिटी से मिलती है बच्चों को, उनके थ्योरी और प्रैक्टिकल की, और उसके बाद ऐसे कोर्सेज होते हैं। और ख़ासकर पिछले दो सालों से जो कोविड की वजह से प्रभावित था और ज़्यादातर ऑनलाइन शिक्षा पर हम डिपेंड कर रहे थे, तो मेरा ये पर्सनली मानना है as a director of an engineering college कि प्रैक्टिकल शिक्षा का कोई पर्याय नहीं है। और जैसे ही हमें मौका मिला, हमें परमिशन मिली, हमने इसे तुरंत ही लागू किया। उड़ीसा से इस कंपनी को बुलाया और ये लोग इसमें बहुत इनकी महारत हासिल है। भुवनेश्वर के और बड़े-बड़े यूनिवर्सिटी और इंजीनियरिंग कॉलेजों को भी ये ट्रेनिंग प्रोवाइड करते हैं।
चलिए, धन्यवाद आपका। ये थे गुरु गोविंद सिंह टेक्निकल कैंपस के डायरेक्टर डॉक्टर प्रियदर्शी जरुहार, बता रहे थे कि कैसे छः दिवसीय जो कार्यशाला चल रहा है, यहाँ पे वर्कशॉप ट्रेनिंग प्रोग्राम चल रहा है ऑटो कैड को लेकर के और पीएलसी को लेकर के कि बच्चों का जो प्लेसमेंट का जो रेशियो है वो निश्चित तौर पर बढ़ने जा रहा है। JTN news India के लिए मैं विजय सिंह, बोकारो।